उत्तर प्रदेश के Deputy CM Brajesh Pathak ने एक बार फिर विपक्ष तीखा हमला बोला है। उन्होंने विपक्षी गठबंधन को लेकर कहा कि विपक्षी गठबंधन राजनीति के लिए उत्सुक लोगों का एक समूह है। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी जन जन के कल्याण के लिए पीएम नरेंद्र मोदी की गरीब कल्याणकारी योजनाओं को लेकर चल रही है। हम प्रचंड बहुमत से सरकार बना रहे हैं। आगामी चुनावों को लेकर Deputy CM Brajesh Pathak ने कहा कि हमारी पार्टी फिर से सरकार बना रही है। उन्होंने विपक्षी गठबंधन पर निशाना साधते हुए कहा कि विपक्ष उन लोगों का एक समूह है जिन्हें सत्ता की भूख है। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आएंगे, कभी मध्यस्थता नहीं बनेगी, कोई समझौता नहीं होगा। विपक्ष राजनीति के लिए उत्सुक लोगों का एक समूह है। Deputy CM Brajesh Pathak ने ट्विटर की बायो बदलने के सवाल पर कहा कि हर कोई जानता है कि हम जनता के लिए काम करते हैं और समाजवादी पार्टी प्रमुख Akhilesh Yadav ने जो कहा, मैं उसे स्वीकार करता हूं। इसके लिए उन्हें धन्यवाद भी देता हूं। दरअसल डिप्टी सीएम ने ट्विटर का बायो बदलकर सर्वेंट ब्रजेश किया। Akhilesh Yadav ने brijesh pathak को सर्वेंट सीएम करार देते हुए कहा था कि उनकी बातों का वह जवाब नहीं देते हैं। पाठक ने अखिलेश के सर्वेंट वाले बयान पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि akhilesh yadav राजघरानों से आते हैं, इसलिए राजाओं की तरह व्यवहार करते हैं। मैं आभार व्यक्त करता हूं कि अखिलेश ने मुझे सर्वेंट डिप्टी सीएम माना है। बहुत बहुत धन्यवाद। Akhilesh Yadav से विवाद के बाद उप मुख्यमंत्री brijesh pathak ने बड़ा फैसला लिया। उन्होंने सोशल मीडिया साइट एक्स पर अपने नाम के आगे सर्वेंट लगा लिया। ट्विटर पर बायो बदलकर उप मुख्यमंत्री brijesh pathak ने विवाद का पटाक्षेप करने की कोशिश की है, लेकिन जानकारों का मानना है कि सर्वेंट शब्द के बहाने राजनीति की जा रही है।